नमस्कार साथियों, वापस से स्वागत है आप सभी लोगों का एक और अनदर इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि Binance Account में कैसे आप पी टू पी ट्रेडिंग में digital eRupee wallet add कर सकते हैं। Digital eRupee के माध्यम से अगर आपको लेन देन करना है तो कैसे आप पेमेंट मेथड ऐड कर सकते हैं, वहीं इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले आप अपने बाइनेंस ऐप को ओपन कर लीजिए और ओपन करने के बाद आपको दो ऑप्शन है, दो तरीके से आप पेमेंट मेथड पर जा सकते हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे वॉलेट के सेक्शन पे सबसे पहले आपको क्लिक करना है। तो वॉलेट के सेक्शन पे आप क्लिक कर लीजिए। इसके बाद फिर यहाँ पे फंडिंग का ऑप्शन दिख रहा होगा, फंडिंग के ऑप्शन पे क्लिक करिए। इसके बाद यहाँ पे पी टू पी का ऑप्शन दिख जाएगा, सिंपल से आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। और जैसे ही क्लिक करेंगे इसके बाद यहाँ पे प्रोफाइल का सेक्शन आपको दिख रहा होगा, इस प्रोफाइल के ऊपर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद में देख सकते हैं यहाँ पे पेमेंट मेथड दिख रहे हैं, मैंने चार ऑलरेडी ऐड किया हुआ है। तो आज हम लोग digital eRupee का भी पेमेंट मेथड ऐड करना है तो उसको देख लेते हैं। तो सिंपल से आपको पेमेंट मेथड के ऊपर करना है क्लिक। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपके सामने चारों जो भी आपके ऑप्शन ऐड होंगे वो दिखेंगे। इसके बाद ऐड अ पेमेंट मेथड के ऊपर फिर से क्लिक करिए और इस पर क्लिक करने के बाद ऑल पेमेंट मेथड इस पर क्लिक करना होगा। तो इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे फिर ऊपर सर्च करना पड़ेगा आपको digital eRupee का। तो मैंने सर्च किया हुआ था digital eRupee, देखिए यहाँ पे क्लिक कर दिया मैंने और ये यहाँ पे आपका पूरा नाम दिखा रहा होगा। इसके बाद में digital eRupee wallet VPA, इसके बाद में फिर आपको नीचे क्यूआर कोड ऑप्शनल है, आप दे भी सकते हैं नहीं भी दे सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे दोनों अपलोड करेंगे, क्यूआर कोड भी दे देंगे और digital eRupee wallet का वीपीए भी दे देंगे। तो वीपीए क्या होता है मैं आपको बता दूं, digital eRupee wallet का जो वीपीए होता है वह आपका मोबाइल नंबर ही होता है। अगर आपने digital eRupee wallet create किया हुआ है, सभी बैंकर्स का जो इंटरफेस होता है digital eRupee का सेम ही होता है। तो आपको अगर ये पता करना है कि digital eRupee wallet कैसे क्रिएट करते हैं किसी बैंक का, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं इसके ऊपर भी एक वीडियो बना दूंगा। लेकिन मेरे पास ऑलरेडी digital eRupee का वॉलेट है, तो वहाँ से हम कैसे वीपीए लेंगे वो देखना है और कैसे क्यूआर कोड। तो मैं यहाँ पे वीपीए डाल दूंगा, जो भी मेरा मोबाइल नंबर है वही मेरा वीपीए भी बन जाएगा। क्यूआर कोड है तो मैं आपको एक बार digital eRupee wallet का दिखा जाता हूँ कहाँ से क्यूआर कोड आप लेके आएंगे। तो मैं अभी eRupee wallet खोल लेता हूँ जो कि मेरा पीएनबी का है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे पीएनबी digital eRupee आप देख सकते हैं, ये ऐसे ओपन हो रहा है। सिक्योरिटी पर्पज़ की वजह से पिन नहीं दिखाएगा, लेकिन यहाँ पे मैंने डाल दिया और ये ओपन हो चुका है। इसके बाद में आपको आपका क्यूआर कोड दिख जाएगा यहाँ पे प्रोफाइल वाले सेक्शन पे जा करके, तो इस पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे देख सकते हैं आपका यहाँ पे ये क्यूआर कोड दिख रहा है। आप शेयर के ऑप्शन पे क्लिक करके आप इसे सेव कर सकते हैं और सेव करने के बाद आप वहाँ पे ऐड कर देंगे। तो हम मैंने यहाँ पे ऑलरेडी पहले से शेयर सेव कर लिया था, तो मैं अभी सेव दोबारा नहीं करूँगा, चलता हूँ वहाँ पे अपलोड करने की तरफ। तो फिर हम आते हैं अपने Binance Account पे और यहाँ पे मैं यहाँ पे ऑप्शनल पे क्लिक करूँगा, अपलोड के ऑप्शन पे, और गैलरी मैं ओपन कर लूँगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोसेसिंग हो रहा है और ये हमारा कंप्लीट हो गया, री अपलोड हो गया। और इसके बाद में आप चाहें तो अगर वो सही नहीं दिख रहा है तो आप दोबारा अपलोड कर सकते हैं। मैं अब यहाँ पे वीपी डाल देता हूँ जो कि मेरा मोबाइल नंबर है तो मैंने यहाँ पे वीपीए भी ऐड कर दिया। अब चलते हैं कंफर्म, कंफर्म करते हैं। कंफर्म करने के बाद यहाँ पे जो भी आपका वेरिफिकेशन सिक्योरिटी होगा वो आपके पासकीज़ मैंने अटैच किया हुआ तो पासकीज़ मेरा ले लेगा। तो मैं पासकीज़ में पैटर्न ड्रॉ कर देता हूँ। सिक्योरिटी पर्पज़ से आपको नहीं दिखाएगा। अगर आप अपना चेंज भी करना चाहते हैं पासकीज़ या फिर ईमेल आईडी ओटीपी जो आता है वो सब कुछ आप बदल सकते हैं। मैंने उसके ऊपर भी ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया हुआ है, आप जाके देख सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा उसका लिंक। तो ये हमारा एक बार फिर से वेरिफिकेशन ले रहा है, वेरीफाई कर देते हैं। नेटवर्क थोड़ा सा स्टेबल नहीं है, इसके वजह से ऐसा ये आ रहा है नेटवर्क एबनॉर्मली। ओके, मैं थोड़ा सा नेटवर्क एरिया में जाने का प्रयास करता हूँ। नेटवर्क स्टेबल के वजह से ये नहीं आ रहा, लेकिन देखिए मैसेज यहाँ पे बार बार आ जा रहा है। यहाँ पे दिखा रहा है P to P payment method digital rupee wallet successfully. ठीक है, तो मेरे यहाँ पे हो चुका है, मैं बैक करके देख लेता हूँ। इसको हम हटा देते हैं यहाँ से और ये बैक आ जाते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं digital eRupee already added दिखा रहा है। भले ही मैंने वहाँ पे कई बार ऐड हो गया, यहाँ पे देख सकते हैं ये one two three four five times, ये जितनी बार मैंने उस पर अपलोड किया उतनी बार वो यहाँ पे ले लिया। कोई दिक्कत नहीं है, हम यहाँ पे इसको रिमूव भी कर सकते हैं। बस इस तरह से आप भी Digital eRupee wallet यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। और भी कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप कमेंट करें, मैं पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगा। तब तक के लिए take care and bye bye.